आज तो काम बन जाए मेरे हाउस में है आप मेरे घर पर आ चाहिए ठीक है पापा उनको बातों में उल्चाइए और सारी की सारी डीटेल्स ले लिए टीचर जी ने मुझसे कहा कि दो फूल आये हैं और उनको मिलने घर पर जाना है क्या केना चाहती है पूल का मतलब तो फूल होता है उसने आपको तो फिर जाओ और पूजा करो मामा को इनकी हाथ का खाना पसंद आ गया तो टीचर ने मामा जी को फोन कर दिया होगा हसना बहुत हो गया तुमारा नाम क्या है इसके बारे में कुछ सोचा नहीं है अरे ये क्या बात हुई मेरे चोतिश ने ऐसा नाम रखने के लिए कहा जिसका पहला और आखरी अक्षर सीम हो आज तक ऐसा नाम डुढ़ने के चक्कर में नाम ही नहीं रखा है यह बुजर्ग आपकी मदद करूंगा आपका नाम क्या है मुझे नहीं पता नहीं पता क्या मतलब बच्पन में दादी ने मुझे कान में बताया था फि तुम्हें मुजे बुलाया लगता है पूरी तयारी करे आया मुझे नाम, पटकर में लुशरा चाहिए है यह, वैसे मैं ने फोन करीदा है तुमारे एक फोडो लेते हैं कंने cinema क्यों ने चले पॐँक्त के छृट्पाते हैं यह तो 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 तुम भी लोगे तो तुम फोटो कैसे आएगी चलो वापा चाओ आपके घर के पास ही हूँ बस आई रहा हूँ तुम मेरी बेटी की फोटो देखोगे तो बहुत जल्दी तुम्हें उसकी होश्यारी का पता चल जाएगा जल्दी करिये ना देखिए मैं यह सब नहीं कर सकता प्रिंसिपल नहीं पर उन्होंने ऐसा क्यों कहा हूँ आप कब से बेट कर रहा हूं जल्दी जल्दी ने अंदर लेकर जाओ यह तुम क्या कर रही हो तुम बठके नीचे चुपे हुए है अब वहां पर आप नहीं नीचे नीचे को हो गए वह आपने किसी और को फोन किया था पापा लगता है वो रासकल्स भाइब अगर वह लोग फिर से आये तो मुझे फोन कर दीजिए मैं उन्हें अच्छा सबग सिखाऊंगा लगता है आपने हिलसा मचली के करीब नाइए वैसे भी यह लंच टाइम है अब खाना खाकर जाएं ना नहीं खाना वान रहने आप इतनी दूर से यहां आएं तो खाकर जाए अगर आप खाना खाकर जाएंगी तो हमें बहुत अच्छा लगेगा अच्छा लगा मेरी मां से बहतर बनाए बेटे मचली की काटे से बच कर आराम से खाओ मेरा नाम वेंकट नाइडू है मचली के काटे से मुझे आप शीक तो है ना आराम से आप आराम से तो काटा आप आप तू कहां जा रहा है वो समाले गयूं जाही पर मचली का मचली का काटा इको निक इसे बिना चपाए खाली जीका काटा अब सब्सक्राइगा काश यह काटा 20 साल पहले ही अटा क्या होता सर्वे रिपोर्ट आ गई है जिजा जी जब तक कोई चमतकार नहीं होता हम यह इलेक्शन नहीं जित सकते हैं अगर हम लोगों को इलेक्शन से पहले 5000 दे दें तो वह में पांच साल देंगे इसे ही डेमोक्रिसी कहा जाता है इंगलिश में बस 1000 रुपे ज़्यादा देने पड़ेंगे हमारा काम हो जाएगा अरे नहीं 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 अब यह काम नहीं करने वाला हमारे खिलाफ लोगों के अगर वो हमारे सपोर्ट में पॉजिटिव स्टेट्मेंट दे दे तो हम जीत जाएंगे अगर उससे हमारी ताकत बनाना है तो हमें पहले उसकी वेक्नेस वर फोकस करना होगा अलो मुझे मिलेटरी नयडू से मिलना है वहां पर अंदर होंगे। चला जा हुद्ध काओं के लोकों ने मुझे बताए कि मिलेटरी नयडू सही है भायंकर नयडू को सबक सिखाने के लिए हलो सर मेरा नाम कैंडी है और इसका नाम हार का हम आप से एक मदब मांगने आए हैं सर एक ताकत पर गुंडे आदमी ने हम दोनों को परिशान करके रखाए सर आप उस आदमी को पीट-पीट के मसल दीजिए सर अरे बाबा बाबा अच्छा है आखिर तुम आई गई है बिलेटरी नायरू मैं हूं तो फिर वाइंकर नायरू वो भी मैं हूं इस बलतकारी आदमी को कोई कैसे इजदार आदमी कह सकता है उनकी तो मैं है राजो है यह लड़किया तो आ ही गई जी मालिक ठंडा मंगवाओ स ही मैं सिर्फ उसका मामा ही नहीं हूं बल्के उसका माँ बाब सब कुछ हों अगर उसने गल्स किये हैं तो मुझे बतादो इतने दिनों से मेरे प्रीमा तोिंसेλοड ने केई और अधिक गया उसी के लिए और साइड में आने को कहा था इसी मामले को जानने के लिए आप लोगों को क्या लगा एक्चली वाट वी उसकी जरुद नहीं है कि इसलिए आप जानना चाहते हैं कि हम दोन अलग क्यों हुए सही का न तुमने अपनी जॉब क्यों जोड़ती कार्दिक उन इंटव्यू लेने वालों से तो तुम ज्यादा शॉक लग रहे हैं यह जानकर कौन शॉक नहीं होगा कार्दिक मैंने लंदन युनिवर्सिटी में अप्लाय किया है क्योंकि मुझे लगा कि इंटव्यू करने के बाद तुम वहां जाओगे मैंने सुचा था कि हम लोग वहीं सेटल हो जाएंगे और उसके बाद एक अच्छी जिंदगी बिताएंगे अगर तुम्हें मुझ से यही एक्स बता देना मेरे मामा ने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया और उनके लिए मैंने नौकरी ठुकरा दी अब तुम सोचले तुम्हें क्या करना है क्योंकि मैंने अपना फैसला कर लिया है तो उसे भी छोड़ दोगे जिस लड़की को तुम प्यार करते हों कि मेरा आखरी सवा तुम्हें मैं चाहिए या तुम्हारी मामा अगर मामा के सामने जिन्दगी को भी चुनना पड़े तो मैं मामा को ही चुनूंगा मेरे यहां आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ कार्थिक है मुझे लगा कि मैं अपने प्यार को फिर से जिन्दा कर सकती हूं लेकिन उसे सिर्फ हमारी लड़ाई याद है अलग होने की पहले की मुझे नहीं लगता कि वो मुझे बिलकुए भी मिस करता है लगता है वो मेरे बिना भी बहुत खोशी है हारी का मैं अपने भांजे से बात करूंगा प्लीज मैं दो दिन में अब रॉर्ड वापिस जा रही हूं आप और आपका भांजा यहां खोशी से रही है हारी का